नमस्कार आप देख रहे हैं हर्यार्णा न्यूज एक्स्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ चवी आए रुक करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और चंदीगर यूनिवसिटी MMS मामे में सभी आरुपियों को खरड अदालत में पेश किया गया अदालत ने सभी आरुपियों को 5 दिन के पुलス रिमान पर भेज दिया है इससे पहरे कोट ने उन्हें 7 दिन के पुलस रिमान पर भेज़ा था जो अवधी खत्म हो रही थी कोट में पुलस ने कहा कि अभी आरुपियों से कई सवालों के बारे में पुश्टाच की जानी है पुश्टाच के दरान आरुपियों ने क्या क्या उकला इस संब्द में पुलस ने लीडिया गर्णियों को कुछ नहीं बताया वहीं मामले में आरुपी रंकज वर्मा ने खरड कोज में जमानत याचिका लगाई है इस पर आज सुनवाई होनी है रंकज के वकीर ने बताया कि सेरा के जवान ने अधारत में को बताया कि इस मामले में रंकज का कोई लिना देना नहीं है चात्रा ने भी कहा कि वो रंकज को नहीं जानती रंकज के वकील ने उसकी जमानत याचिका लगाई है कि जिस पर आज सुनवाई होगी मामले में अब तक चार लोगों की गिरफतारी हो चुकी है सबसे पहले आरूपी चात्रा की ही गिरफतारी हुई थी वो चन्लेगर युनिविसिटी में एम भी की चात्रा थी आरूप है कि चात्रा लड़कियों की बातरूम में वीजियो बनाती थी और उससे अपने दोस्कों भीज जेती थी सेने का जवान अभी अनुनाचर में बनात था पुलस उससे भी गिरफतार कर पंजाब लाई है उससे पुछटाश में कई एहम खुलासे होने की उम्मीद है मुहाली से हमारे जंखमाता का कपिल नाकपाल की लिपोर्ट डिदर के लिग में बनाजम कर गफ्हां नागें पर बनावान के लिए के लिए मैं कर दो हो घुटाब लाँट तका दन्हे चिह मेel नू पेस क्यता एक कि और रिमार्ण सारख भाडन दिनता मिलें सर्थों जिस Columbus चक्राज तेक की प्रामध हो हुतार और सब्सक्राइब करें फॉलो और शेर करें साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ताजा खबरों के लिए बैल आइकॉन को दबाना न भूलें